नास्कार बोल किलब आजाद है तेरे मैं अभिसार शर्मा उत्तरपदिश की चुनाव आने वाले हैं और भारती जहता पार्टी ने घोर सांप्रदाई खेल चुरू कर दिया है दोस्तों पौने 5 सालों में इनके पास विकास दिखाने के लिए बिलकुल नहीं था इसलिए इनोंने हिंदो मुस्लिम का कहल चुरू कर दिया है सांप्रदाई खेल चुरू कर दिया है जिस तरफ देखो दे उसनों, चाहे इनकी राजनेता हो, खुद मुख्यमंत्री हो या फिर इनका गोदी मीडिया जिस तरह से प्रचार प्रसार कर रहा है इनके लिए और जिस तरह के जहरीले कारकरम कर रहा है सबसे पहले मैं आपका परिशे कराना चाहूंगा उत्तरपदेश सरकार में मंत्री ठाकुर रघुराज सिंग से नहायती विवाद आस्पत बयान कहते हैं कि मदर से जो हैं आतंकवादियों के अड़े हैं आतंकवादियों को ट्रेनिंग दी जाती है अगर मुझे मुझे मौका मिले तो बंद करवा दूगा तमाम मदर से पहले तो मैं पूछना चाहता हूं माननिये रघुराज सिंग से आपके पास पौने पास साल थे कर देते न भाईए पहले मैं चाहूंगा कि आप सुनी ये महाशाय कहे कह रहे हैं फिर मैं उसकी चार्चा करूंगा सुना आपने इनके बयान का दूसरा हिस्सा मैं आपको बाद में सुनाओंगा मैं समझना चाहता हूं रघुराज सिंग से रघुराज जी अगर दो मिनिट के लिए मैं मान भी लूँ कि एकका दुका आतंकवादी इन मदर्से से निकले हूँ तो निर्भया का दुशकर्म और उनकी हत्या जिन पांच लोगों ने की थी वो भी किसी न किसी स्कूल से पढ़े हूंगे हो सकता है सरकारी स्कूल से पढ़े हूँ तो क्या तमाम सरकारी स्कूल को बैंग कर देना चाहिए सिर्व इसलिए कि चुनाव आ रहे हैं आप इस तरह से हमला कर रहे हैं और जानते हैं मुद्दा ये नहीं है कि इन्होंने मदर्सों पर हमला किया ध्यान से सुनीगा मैं क्या कहने वाला हूँ मुद्दा ये है कि इन्होंने हमारे बच्चों पर हमला किया इन मदर्सों में गरीब बच्चे पढ़ते हैं और ये मानने वर जो हैं खुले आम कह रहे हैं कि इन मदर्सों को बंद कर देना चाहिए जहां बच्चे तालीम लेते हैं अपवाद हर जगा हो सकता है मदर्सों में अगर कटरवादी प्रशिक्षन मिलता है तो सच तो ये है कि अगर आपको इस तरह की टीचिंग इस तरह की शिक्षा मिल रही होगी तो आप दुनिया में अपने आप अपना वजूद नहीं बना पाओगे और अब देखिए दोस्तों इनके जो उलूल जूलूल बयान की श्रिंखला में अब आगे वो केरल सरकार की बरखास्त करने की मांग कर रहे हैं और किस तरह से कर रहे हैं आप देखिए के केरल में इस्लामिक बात चला रहे हैं महाँ पर हिंदू बेटियों के साथ अत्याश उसे आतंकवादी गड़ बताने की अब कह रहे हैं केरल सरकार पर जो है उसे बरखास किया जाए मैं साफ तोर पर कहना चाहता हूँ दोस्तों भारती जन्ता पार्टी उत्तर पदिश की चुनाव आते ही तमाम जहर उगल रहे हैं इनकी जुबान पर कोई काबू नहीं है इ जेवर इंटरनाशनल एरपोर्ट का उधगाटन वहां पर माननीय मुख्यमंत्री योगी आधितनात तमाम डिप्लोमाट्स के सामने उन्हें किसकी याद आई जिन्ना की याद आई किसकी याद आई दंगों की याद आई यह हमारे मुख्यमंत्री हैं दोस्तों गर होता है मुख्यमंत्री का कि राश्ट्री शान की पहचान जेवर इंटरनाशनल एरपोर्ट के शिलान्यास के मौके पर इन्हें याद आ रही है जिन्ना की और दंगों की सुनिए क्या कहा था दोस्तों मुझे तो ऐसा लगता है कि भारती जनता पार्टी को मानो किसी तरह का कोई कॉन्ट्राक्ट मिल गया है पाकिस्तान से जिन्ना की पब्लिसिटी करने के लिए मैं आपको मुख्यमंत्री आदितनात के दो भाषणों का हिस्सा सुनाना चाहता हूँ एक मॉन्टाज दिखाऊंगा मैं आपको और इसमें आप देखिएगा कितनी बार इन्होंने जिन्ना और तालिबान का नाम लिया है सुनिए तालिबान का समर्थन का मतनद जिन्ना का समर्थन कर रहे हैं एक प्रकार से चालिबान का समर्थन कर रहे हैं रास्ट नायक सरदार पटेल एक और है आप दूसरी तरह पिस रास्ट को तोड़ने वाले जिन्ना दूसरी तरह तालिबान तो इस रोड़ता को दुनिया ने भी देखा था मजाया आप जानते हैं सबसे दुख्की बात ये है कि दिवाली का मौका था आयोध्या की पावन भूमी थी वहाँ पर भी मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने कहा था कि पहले की सरकारें तो मस्जिदों की और कब्रिस्तानों की दिवारे बनाते हैं हम तो मंदिर बनाते हैं यानि कि आयोध्या की पावन भूमी में भी इन्हें कब्रिस्तान की आदा रही है इतना कब्रिस्तान शमशान करेंगे तो राज किस पे करेंगे योगी जी मुझे बताईए ना माननी आदितना जी और दुख की बात यह है दोस्तों इन्हें पूरा पूरी मदद मिल रही है पालतू और घटिया मीडिया से और मैं आपको बताना चाहूंगा NBDSA ने एक आदेश निकाला है आपके स्क्रीन्स पर News Nation का एक कारकरम है जो करीब साथ नवंबर को चलाया गया था हिंदूों को मुसल्मान बनाने की इंटरनेशनल साजश ये कारकरम चलाया गया था NBDSA ने आदेश दिया है कि इस कारकरम को हटाईए ब्रामक कारकरम है पूरी तरह से पक्षपाती और आपको याद होगा NBDSA ने इस से पहले Times Now और Z News के भी कारकरम हटाने के आदेश दिये थे Times Now ने हमारे किसानों को बदनाम करने का प्रोग्राम चलाया था Times Now ने दिल्ली दंगों पर ब्रामक कारकरम चलाया था और उसको लेकर NBDSA का आदेश आया था और Z News ने जिस तरह से हमारे किसानों को खालिस्तानी आतंकवादी बताया था और ये जुड बोला था कि लाल किले में तेरंगे को हटा कर खालिस्तानी जंडा लगाया गया है इस पर भी NBDSA का आदेश था कि इसे हटाई है तोस्तों मैं आपको बतलाना चाहता हूँ जिस तरह का जहर चल रहा है और ये जहर सिर्फ और सिर्फ उत्तरपदेश उनावों से जुड़ा हुआ है एक एक करके आपकी स्क्रीन्स पर गन्ना वर्सिस जिन्ना पर जंग ये कली प्रोग्राम चला है दोस्तों न्यूजेटीन देश के दूसरे सबसे धनी आदमी न्यूजेटीन का कारकेम दोस्तों आगे देखिए एक ही अंकर, एक ही कारकरम और देखिए दोस्तों पूरा तवज्जो weaker फोकस क्या आ है महंत के खिलाफ महागडबंधन फिर देखिए योगी व्र्सेज ओल महंत व्रसेज अखिलेश वर्सेज ओवैसी व्रसेज जैंत और यह देखिए गटबंधन या लटबंधन यानि कि दूसरे गटबंधन करें तो वो लटबंधन कहलाए और अगर खुद गटबंधन करें तो वो गटबंधन कहलाए और देखिए दोस्तों और भी जिन्नावादी वर्सेज राष्टवादी योगी वर्सस अब्बाजान प्लस चचाजान प्लस भाईजान अगर आपने देखा होगा एक ही कारिक्रम, एक ही आंकर, एक ही चैनल के अंदर किस तरह से जहर उगला जा रहा है किस तरह से ये पूरी जमीन तयार की जा रही है भारती जाता पार्टी के लिए ताकि वो 2022 में जीत हासिल कर सके, और आपने देखा होगा दोस्तों, हर तरफ फोकस यही है कि एक तरफ बिचारे मोदी योगी हैं और दूसरी तरफ ये सारे महागट बंधन वाले, ये देखिए साब यूपी में किसका पलड़ा भारी, मोदी योगी वर्सेज आल, कितने मासूम है न ये नियूस चैनल्स, और कितने असहाए, दबे कुछले हैं हमारे मोदी जी और योगी जी, उनके साथ कोई नहीं है, सिर्फ ये दो हैं, जै वीरू हैं, जो गबर सिंग का मुकाबला कर रह मोदी की पूरी सरकार है, मोदी योगी के साथ, प्रधान मंत्री मोदी की सरकार की ये चार संस्थाएं हैं, NIA, CBI, Income Tax, और Enforcement Directorate, जो की विपक्ष को टार्गेट करती हैं, मोदी योगी की जब आप बात करते हैं, तो मोदी सरकार के तमाम मंत्री हैं, जिनमें आमिच शा भ पाकाइदा, एक जिले का, एक खेमे का इंचार्ज बनाए गया उत्तरपदेश में, पर्षमी उत्तरपदेश की जिम्मेदारी दी गही है अमिच शा को, यानि कि इनके मंत्री वो काम कर रहे हैं, जो की पार्टी के नेताओं को करना चाहिए था, अब वो भूल जाहिए, अ मैं आपको बताता हूँ, योगी जी के साथ और कौन कोन है, योगी जी के साथ उनका पूरा प्रचार तंत्र है, करोडो रुपे जोंके हैं इन्होंने न्यूस चैनल्स में, योगी जी के साथ नॉड़ा के तमाम न्यूस चैनल्स हैं, क्या ये लोग ये बात भूल जाते है मैं यही तो समझना चाहता हूँ दोस्तों खुला खेल फरुका बादी जल रहा है खुले आम जहर उगला जा रहा है और इस पर कोई अंकुछ नहीं है यही वज़ा है दोस्तों मुझे इस मीडिया से कोई उम्मीद नहीं है क्योंकि यह लोग एक पार्टी को जिताने के लिए समाज की नसों में जो जहर डाल रहे है ना उसकी कोई हद नहीं है अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ दोस्तों देश का सबसे जाद एक जाना वाला नियूस चानल इनके कारक्रमों में इनके दो कारक्रमों में कॉंग्रिस के दो प्रवक्ताओं को बाहर कर दिया गया कौन से दो प्रवक्ता आपके स्क्रीन्स पर जीतु पटवारी और सुप्रिया शुनेत दोनों को बाहर कर दिया गया क्यों? क्योंकि ये जो सवाल पूछ रहे थे भारती जानता पार्टी के प्रवक्ताओं से, ये जो सवाल पलट कर इनके एंकर्स से पूछ रहे थे, इनके पास उसके जवाब देने की हिम्मत नहीं थी, तो इन्होंने क्या किया, दोनों ही प्रवक्ताओं को बाहर कर दिया, जी तू पटवारी क्या कह रहे हैं आपके सामन लेकिन एंकर की जुझलाहट ने आज तक की निश्पक्षता पर फिर सवाल उठा दिया, नीचे लिखा है खिस्यानी बिल्ली, और इसी तरह से आप देख सकते हैं, सुप्रियाश्विनेत भी कह रही हैं, उन्हें भी एक एंकर ने बाहर का रास्ता दिखला दिया, मैं किसकी दिखाई दे रही है, प्रमोद कृष्णन की, आचारे प्रमोद कृष्णन की, जो के कॉंग्रिस के नेता भी हैं, जब आपको गोदी मीडिया इस तरह से बाहर निकाल देता है, तो आप इन न्यूस चैनल्स में क्यो जाते हैं, आपके ऐसी क्या मजबूरी है, मैं य इन लोगों ने, इन में से कॉंग्रिस के एक एंकर को जिसने निकाला, उस पर मीटू के भी आरोप लगे थे, तो यहां मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि क्रपया, क्रपया इस बात पर अवलोकन करें, इस बात पर आत्ममंधन करें, कि आपको इन न्यूस चैनल्स में जा आपस्पा यही है कि सच आपके सामने लाना बेबाकी से बगार डरे और ये काम न्यूस क्लिक पर मैं लगाता करता रहूंगा, नवस्कार